Hey guys welcome to psych Awareness I hope आप सब अच्छे होंगे। तो welcome to thirty day thirty hidden opportunity challenge और आज हमारा डे 22 ठीक है ना? डे ट्वेंटी सेकेंड तो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हाई कोर्ट की तरफ से आपकी government Counselor की पोजीशन आई हुई है। टोटल नंबर ऑफ पोजीशन टेन है। फ्रेशर्स ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, कोई फीस नहीं है, कोई एग्जाम नहीं होगा। तो कंप्लीट नोटिफिकेशन देख लो और चैनल को शेयर कर दो। आठ ही दिन बचे हमारा चैलेंज पूरा होने में, चैनल को दबा के शेयर करो। सीधे चलते हैं नोटिफिकेशन की तरफ कि उसमें क्या हुआ है। बेसिकली देखो, from Indian citizen who fulfil the essential qualification, मैं बता दिया फ्रेशर ही है पहली बात, ठीक है ना। और to work as a general counsellors in the high court legal service committee purely on contract basis. Starting contract basis रहेगा, कितने का पीरियड इन सिक्स मंथ, उसके बाद एक्सटेंड आपका हो जाता है आफ्टर your performance. आपकी परफॉर्मेंस देखी जाएगी कैसी है, उसके बाद आपका जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है उसको वो इंक्रीज एक साल दो साल के लिए कर देते हैं, ठीक है। ये पोजीशन पिछले साल 2023 जून में भी आई थी, उस टाइम दो पोजीशन थी, उसके बाद ये पोस्ट कैंसिल हुई, अब नई दोबारा से आई है, पोजीशन टोटल टेन हो गई है, ठीक है ना। और साफ साफ लिखा हुआ है, देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, it is made clear that the candidate who had already apply against the court notification, यानी कि जिन्होंने तीन जून 2023 को जब दो पोस्ट आई थी जनरल Counselor की उसमें अप्लाई किया था, तो उनको अब अप्लाई करने की कोई भी जरूरत नहीं है। उनका पहले वाला जो एप्लीकेशन फॉर्म है वही काम कर जाएगा, अलग से अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। अगर फिर भी आपका मन है तो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। अब बात करें इसकी क्वालिफिकेशन की, उससे पहले दिखाऊं आपको क्या चीज में, the schedule of interview of candidate. आपका इंटरव्यू कब होगा, बहुत जल्दी है, सेकंड थर्ड एंड फोर्थ फरवरी 2024 को आपका इंटरव्यू बेसिकली इसमें होना है, ठीक है ना। और अगर आपका फॉर्म शॉर्टलिस्टेड होगा तो जो high court legal service authority की वेबसाइट है वहां पर आपका जो लिस्ट है वो आ जाएगी। अगर आपका फॉर्म शॉर्टलिस्टेड नहीं भी होगा तो भी आपका नाम आ जाएगा, आपका फॉर्म शॉर्टलिस्टेड नहीं हुआ है, ठीक है ना। और देखो यहाँ पर क्वालिफिकेशन देखो क्या चीज है, समझ लेते हैं। General counsellors number of post कितनी है, टेन है यहाँ पर। क्वालिफिकेशन देखो, मास्टर्स करा आपने सोशियोलॉजी में, यानी कि समाज शास्त्र में मास्टर्स करा है, या फिर सोशल वर्क में यानी कि MSW करा आपने, या फिर आपने एमए या फिर एमएससी साइकोलॉजी करी हो। अब साइकोलॉजी लिखा है ना यहाँ पर, तो इसमें अप्लाइड क्लिनिकल काउंसलिंग सब कुछ आ जाएगा, ठीक है ना। काफी बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि सर हमने अप्लाइड साइकोलॉजी करी है बट साइकोलॉजी मांगा, अप्लाई कर सकता है। यस यू कैन अप्लाई, कहीं भी अगर साइकोलॉजी लिखा है तो आप अप्लाई कर सकते हो अगर आपके पास स्पेशलाइजेशन भी है तो साइकोलॉजी में, ठीक है। और salary fifty thousand per month salary plus ten thousand का आपको चार्जेस मिलेगा मंथली, तो इन हैंड आपको सिक्सटी थाउजेंड आपको मिल जाएगा। और एक्सपीरियंस कुछ भी नहीं मांगा है, कुछ भी एक्सपीरियंस आपसे नहीं मांगा। जॉब प्रोफाइल आपको समझ में आ गई होगी अभी तक कि जो मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स होते हैं जो भी केस है सीनियर सिटीजन्स के, फैमिली के बीच जो भी आ, लड़ाई झगड़े हैं उनको सुलझाना, उनकी काउंसलिंग करना, women and children senior citizen पर बेसिकली आपको काम करना, जो भी फैमिली के कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनको रिजॉल्व करना है, ये सारा बेसिकली एक, एक Counselor का काम होता है कोर्ट के अंदर, ठीक है ना। और जो भी आपको एनालाइज करना है behavioural patterns of couples, identify the lead of the conflicts, ठीक है, उन सबको रिसॉल्व करना, डिस्प्यूट्स वगैरह, सारा काम बेसिकली आपका यही इसके आसपास ही घूमेगा, ठीक है। और कोर्ट में काम कर रहे हो तो आपका डॉक्यूमेंटेशन बहुत तगड़ा होना चाहिए, पहली बात तो ये हो गई, ठीक है ना। और the general counsellors would do counseling of children and parents in matter of custody including joint custody and, and shared parenting, ये भी आपको काम करना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। पोजीशन आप सभी के लिए आइए कहाँ से, Punjab and Haryana high court Chandigarh में जो है वहां पर आपकी पोस्टिंग होगी। आप अप्लाई इसको ऑल इंडिया से कर पाओगे। 12 जनवरी को नोटिफिकेशन आया है, लास्ट डेट सिर्फ 8 दिन दिए हुए हैं, यानी कि ऑफलाइन मोड में आपको फॉर्म भरना है अगर आप फ्रेश कैंडिडेट हैं तो। और एप्लीकेशन फॉर्म दिया हुआ है, ये आपको भर के भेजना है। स्पीड पोस्ट कर दो जल्दी से, 20 तारीख तक ही भेज, पाँच दिन है आपके पास, तो 16 कल भरो, 17 को सीधे भेज दो, 20 तक आपका पहुंच जाएगा, ठीक है ना। और देखो क्या क्या कॉपी लगानी है यहाँ पे, देखो जो डॉक्यूमेंटेशन क्या है, जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भरोगे, ठीक है ना, तो आपको जितनी भी आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, जो भी आपके पास एक्सपीरियंस जो कुछ भी है, उनकी आपको कॉपीज बनानी, जेरोक्स निकालने हैं, और उन जेरोक्स को आपको क्या करना है, अटैच्ड करवाना है किससे, गजेटेड ऑफिसर से। अब गजेटेड ऑफिसर कौन होता है, तहसीलदार, एसडीएम वगैरह, या फिर कोई मेडिकल ऑफिसर, <clears throat> ठीक है। तो इनसे ये आपके गजेटेड ऑफिसर होते हैं, इनके आपके साइन लगेंगे आपके जेरोक्स में, वो अटैच होगा, ठीक है। और उसके बाद इसको आप लगाओगे एप्लीकेशन फॉर्म में, पी, उसके बाद आपको 20 जनवरी तक भेज देना शाम 5 बजे तक, ठीक। अप्लाई करने की मैक्सिमम एज आपकी 62 ईयर रखी गई है, तो काफी एज मांगी है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से भर लेना, मिनिमम की कोई दिक्कत है नहीं। ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, देखो सिंपल सा फॉर्म है, आपको भर के भेज देना है। अब एड्रेस क्या है, एड्रेस ये है, देखो एड्रेस क्या है, आप एड्रेस देखो, high court legal service authority, Punjab and Haryana high court Chandigarh, और front office near post office high court sector 1 Chandigarh. तो ये यहाँ तक 3 लाइन का एड्रेस है, इस पर आपको भेजना है फॉर्म फिलअप कर कर अपना, ठीक। गलती मत करना फॉर्म में, क्योंकि हाई कोर्ट के लीगल अथॉरिटी का फॉर्म है तो आपको सीधे कैंसिल कर देंगे, सीधे के सीधे। और देखो क्या लिखा हुआ है यहाँ पर कि जैसे आपका इंटरव्यू 2, 3 और 4 फरवरी को है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है, आपको अलग से कोई भी सेपरेट इंटरव्यू के लिए लेटर नहीं मिलेंगे, कोई कॉल आपको अलग से नहीं आएगी, ठीक है। आप जब फॉर्म भर लोगे तो जनवरी के लास्ट वीक में आप इस जो ये official website है high court legal service authority की, यहाँ पर आप जाओगे, यहाँ पर एक पीडीएफ आपको मिल जाएगी साफ साफ देखने के लिए, नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, जैसे यहाँ लिखा हुआ आ रहा है ना, देखो यहाँ पर अभी देखो यह न्यू, तो जो सेलेक्ट ये अभी नोटिफिकेशन आ रहा है, यहाँ पर एक नोटिफिकेशन और अटैच हो जाएगा किसके ऊपर, कि आपका फॉर्म शॉर्टलिस्टेड हुआ है नहीं हुआ है, दोनों की लिस्ट आ जाएगी। अगर आपका फॉर्म शॉर्टलिस्टेड हो जाएगा तो आप 2, 3, 4 जो भी आपको डेट मिलेगी आप इंटरव्यू के लिए जा सकते हो। सिर्फ वॉक इन इंटरव्यू है भाई, आपको ये चीजें पता होना चाहिए, ये सब पढ़ लेना, ठीक है।
जे जे एक्ट पढ़ लेना और जुवेनाइल जस्टिस एक्ट वगैरह पढ़ के जाना, ठीक है। और ये सब चीज़ें पढ़ लेना, जो डिस्प्यूट्स वगैरह जो है, जो भी फैमिली काउंसलिंग होती है, ठीक है, मैटरनल काउंसलिंग, फैमिली काउंसलिंग, सब कुछ पढ़ लेना। इसके बेसिस पर ही आपका इंटरव्यू होगा, जो भी पॉक्सो एक्ट वगैरह पढ़ के जाना। तो ये अगर आपका फॉर्म शॉर्टलिस्ट होगा तो आप मुझे डीएम कर देना इंस्टा पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इंस्टा का ब्रॉडकास्टिंग का वहाँ कर देना, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ कर लेना, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, कहीं भी मैसेज कर लेना, मैं आपको गाइड कर दूंगा फॉर इंटरव्यू। बाकी सब कुछ मैंने आपको इस बारे में बता दिया है और अभी तक चैनल को शेयर नहीं किया है, शेयर कर देना, क्योंकि शेयर करोगे नहीं क्योंकि दस पोजीशन है, सब अपना अपना देखेंगे, ठीक है। तो शेयर तो बहुत कम लोग करेंगे, बट फिर भी शेयर कर देना, ठीक है, और वीडियो को लाइक कर देना। बाकी जल्द मिलते हैं एक अच्छी अपडेट में, तब तक के लिए थैंक यू.